नमस्कार, मैं हूं Ashish Trivedi, faculty of computer science, Rajput tutorial Raipur. आप सभी का स्वागत करता हूं। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे हम सब चर्चा करेंगे। विषय है printer. इससे पहले, क्लास शुरू करने से पहले हम ये पहले जान लें कि computer क्या होता है। computer क्या होता है? तो आज की क्लास में हम पढ़ेंगे आउटपुट डिवाइस में एक डिवाइस जिसका नाम है printer. computer, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि computer क्या होता है। तो computer एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होता है जिसकी मदद से हम कुछ चीजें इनपुट करते हैं। computer उन चीजों को प्रोसेस करता है और हमको क्या दे देता है? आउटपुट। ठीक है, तो computer क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो इनपुट लेता है और प्रोसेस करता है, इनपुट किए गए इनपुट को प्रोसेस करता है और उसके बाद आउटपुट हमको देता है। ना यहां देखेंगे कि इनपुट जो है, इनपुट डिवाइसेस के थ्रू होता है। हम computer में इनपुट जब करते हैं तो इनपुट डिवाइसेस की मदद से करते हैं। जब इनपुट हमने computer पे दिया तो वो इनपुट प्रोसेस होता है जो कि लिखे हुए प्रोग्राम्स के ऊपर होता है, जिसको हम प्रक्रिया कहते हैं। तो किसी एक निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार किए गए इनपुट जो कि इनपुट डिवाइसेस के थ्रू हम सिस्टम को दिए हैं, वो प्रोसेस होता है प्रक्रिया के अनुसार और हमें क्या देता है? आउटपुट, जिसे हम कहते हैं इंफॉर्मेशन। हम क्या कहते हैं इसे? इंफॉर्मेशन। ठीक है, तो जब हम इनपुट करते हैं इनपुट डिवाइसेस की मदद से, तो हम यहां पर क्या प्रोवाइड कर रहे होते हैं? डाटा। डाटा इनपुट डिवाइसेस की मदद से इनपुट किए जाते हैं computer पे। computer उन इनपुट किए हुए डाटा को प्रोसेस करता है लिखे हुए प्रोग्राम्स के आधार पर, और उसके बाद हमको क्या देता है प्रोसेस करने के बाद? आउटपुट, जो कि होती है यूजफुल इंफॉर्मेशन। अब इस इंफॉर्मेशन को हम देख कैसे सकते हैं? तो हम उसे देख सकते हैं आउटपुट डिवाइसेस की मदद से, आउटपुट डिवाइसेस की मदद से हम हमारे आउटपुट को, जो कि हमारे लिए एक इंफॉर्मेशन है, वो हम देख सकते हैं। तो आउटपुट डिवाइसेस के थ्रू हम क्या देख सकते हैं, हमारा रिजल्ट देख सकते हैं। अब यहां पर बात आती है कि computer बेसिकली इस पूरे सिनेरियो में क्या कर रहा है। तो सबसे पहले डेटा इनपुट होता है, प्रोसेस किया जाता है computer के द्वारा, और उसके प्रोसेस होने के बाद हमको क्या मिलता है, इंफॉर्मेशन, जिसकी हमें जरूरत थी। इस डेटा को इनपुट करने के लिए इनपुट डिवाइसेस और इस इंफॉर्मेशन को देखने के लिए हमको लगेंगी क्या, आउटपुट डिवाइसेस। अब यहां देख लेते हैं कि इनपुट डिवाइसेस क्या-क्या हो सकते हैं। तो यहां पर कीबोर्ड, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस है, लेकिन वो एक्ट करता है इनपुट डिवाइस की तरह, हम इनपुट दे सकते हैं उसमें। माउस, स्कैनर जो होता है वो भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। इसके साथ-साथ जॉयस्टिक एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। इसके साथ-साथ आउटपुट डिवाइस भी अगर हम देखें तो सबसे पहले आउटपुट डिवाइस बोलते ही हमारे दिमाग में क्या आता है, आउटपुट हम किस में देखते हैं, मॉनिटर पे, यानी कि स्क्रीन पे। जो आप ये वीडियो देख पा रहे हो, आप किस पे देख पा रहे हो, स्क्रीन पे, चाहे वो मोबाइल की स्क्रीन हो, चाहे वो सिस्टम यानी computer की स्क्रीन हो, जिसको हम क्या कहते हैं, मॉनिटर। इसके साथ-साथ अगर हम कुछ पढ़ रहे होते हैं तो हमको काहे में मिलता है वो, हार्ड कॉपी के फॉर्मेट में। तो उ-, वो कैसे निकलता है, printer की मदद से। तो printer भी एक क्या हो गया, आउटपुट डिवाइस हो गया, जिसकी मदद से हार्ड कॉपी के फॉर्म में हम कुछ चीजों को पढ़ सकते हैं। जब computer में डाटा होता है, computer के अंदर जब स्टोर होता है कोई प्रोग्राम, तो फाइल्स के फॉर्मेट में रहता है, फाइल्स होती हैं। वो फाइल्स ये भी हो सकती हैं, पीडीएफ हो, वर्ड फाइल भी हो सकती है, एक्सेल फाइल भी हो सकती है, पीपीटी के फॉर्म में हो सकता है। ये किसी भी फॉर्मेट में फाइल जो है computer में स्टोर हो सकता है, जिसे हम वहां पर रीड कर सकते हैं। और जब हम computer पे इन डाटा को देखते हैं, इन फाइल्स को देखते हैं, तो वो कौन सी कॉपी होती है, सॉफ्ट कॉपीज।
ठीक है, वो सॉफ्ट कॉपी। पर जब इन्हीं फाइल्स को हम printer की मदद से, यानी कि आउटपुट डिवाइस की मदद से जब हम कमांड देते हैं और उसको प्रिंट कर देते हैं, उसको छाप देते हैं, तो होता यह है कि कमांड देने के बाद जो पीडीएफ में मान लेते हैं कि 50 पेजेस थे, वो पूरे के पूरे 50 पेजेस को हमने इस printer जो कि आउटपुट डिवाइस है उसकी मदद से हमने प्रिंट कर दिया। प्रिंट कर दिया तो हमको अब जो कॉपी मिल गई वो कौन से फॉर्म में हो गया, आउटपुट हार्ड कॉपी के फॉर्म में हमको आउटपुट देखने को मिल गया। तो क्लियर है यहां तक की बातें कि computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि इनपुट लेता है और उस किए गए इनपुट को प्रोसेस करता है लिखे हुए प्रोग्राम्स के आधार पर, और यहां पर हमको आउटपुट प्रोवाइड करता है। आउटपुट जो कि हमारे लिए जरूरी सूचना होती है। बेसिक फंक्शन, डाटा जब प्रोसेस हो जाता है तो हम उसे इंफॉर्मेशन कहते हैं। एग्जाम्स में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस में यह भी होता है कि प्रोसेस्ड डाटा को हम क्या कहते हैं। परीक्षा में पूछे जाने वाले सवाल में से एक सवाल यह भी होता है कि प्रोसेस्ड डाटा किसे कहते हैं। डाटा जब यहां computer द्वारा प्रोसेस कर दिया जाता है तो वो क्या बन जाता है, इंफॉर्मेशन। तो प्रोसेस डाटा को हम क्या कहते हैं, इंफॉर्मेशन। प्रोसेस डाटा को हम क्या कहते हैं, इंफॉर्मेशन। अब यहां पर आउटपुट डिवाइसेस में हम लोगों ने देखा कि एक मॉनिटर होता है जो कि एक स्क्रीन होता है जिसमें आप इस वीडियो को देख पा रहे हैं। एक होता है printer जिसकी मदद से हम आउटपुट हार्ड कॉपी के फॉर्म में देख पाते हैं, उसे पढ़ पाते हैं। एक होता है आपका प्लॉटर, एक होता है आपका स्पीकर। इस तरह से ये कुछ आउटपुट डिवाइसेस हो गई। आज की जो क्लास है वो आउटपुट डिवाइसेस में से एक डिवाइस है printer, उसके बारे में होगी। अब हम यहां से कंटिन्यू करते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। हमारे जो आज का टॉपिक था प्रिंटर्स, आउटपुट डिवाइस में printer. Printer के बारे में आप जानते हैं। जैसे आप सभी को मैंने बताया है कि printer एक आउटपुट डिवाइस है, printer एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमको आउटपुट हार्ड कॉपी के फॉर्म में प्रदान करता है। तो हार्ड कॉपी के फॉर्म में क्या प्रदान करता है? तो computer के अंदर जो फाइल्स होती है, जिनको हम अभी समझे थे कि सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, उस सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में पीडीएफ हो, चाहे वर्ड फाइल हो, चाहे एक्सेल फाइल हो, चाहे वो हो प्रेजेंटेशन, किसी भी तरह की फाइल हो हमारे पास में, उस फाइल को हम जब स्क्रीन पे पढ़ते हैं तो सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में होता है, पर जब हम उसे प्रिंट कमांड देके प्रिंट करते हैं computer से तो आउटपुट डिवाइस जो कि आपका printer है वो हमको प्रिंट करके जो देता है फाइल वो होती है हार्ड कॉपी। अब हम प्रिंट क्या-क्या कर सकते हैं computer ये printer से, तो प्रिंट क्या-क्या कर सकते हैं, तो कैरेक्टर्स प्रिंट कर सकते हैं जैसे कि ए बी सी डी। हम कुछ स्पेशल सिंबल्स को प्रिंट कर सकते हैं जैसे कि ये डॉलर का निशान हो गया, कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स को भी हम प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है ग्राफिक्स। ग्राफिक्स का मतलब क्या हो गया, कुछ इमेजेस हैं, कुछ फोटो है, आप अपनी फोटो प्रिंट करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर पॉसिबल है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि क्या-क्या कर रहा है, तो कैरेक्टर को प्रिंट कर रहा है, कैरेक्टर को प्रिंट कर रहा है, यहाँ पर स्पेशल सिंबल्स को प्रिंट कर रहा है। इसके साथ साथ आप देख रहे हैं कि न्यूमेरिक यानी कि अंकों को एक दो तीन चार, यहाँ कुछ सिंबल्स हैं उनको प्रिंट कर रहा है, यहाँ कैरेक्टर्स हैं ए बी सी डी जो भी है वो प्रिंट कर रहा है, न्यूमेरिक वैल्यूज को प्रिंट कर रहा है एक दो तीन चार। इसके साथ साथ इमेजेस को यानी फोटो को भी printer है, printer जो है प्रिंट कर सकता है। अब यहां पर देखेंगे कि रिजोल्यूशन जो होता है printer का, जो कि उसकी क्वालिटी को दर्शाता है, वो कैसे नापा जाता है, तो डॉट्स पर इंच, एक इंच पे कितने डॉट्स उस पे आ रहे हैं उससे हमको पता चलता है, डॉट पर इंच से हमको पता चलता है कि printer का रिजोल्यूशन कैसा है। ठीक है, अब अपन ये समझते हैं कि printer के प्रकार कितने होते हैं। प्रकार तो मुख्य रूप से यहां पर देख सकते हैं कि printer एक होता है इंपैक्ट printer और दूसरा होता है आपका नॉन इंपैक्ट printer. ठीक है, एक हो गया आपका इंपैक्ट printer, दूसरा हो गया नॉन इंपैक्ट printer. आइए इधर देखते हैं, printer जो है यहां पर दो तरीके से देखा जा रहा है कि एक हो गया क्या, अभी पढ़ा आपने, इंपैक्ट printer, दूसरा हो गया आपका नॉन इंपैक्ट printer. अब इंपैक्ट printer के अंतर्गत कौन-कौन से printer आते हैं, क्योंकि इंपैक्ट printer के खूब सारे प्रकार हैं, तो कौन-कौन से हो गए, dot matrix printer, line printer, daisy wheel printer.
नॉन इंपैक्ट प्रिंटर में आता है आपका laser printer, inkjet printer, thermal printer, photo printer, portable printer, label printer. तो आप लोगों ने देखा कि यहाँ पर प्रिंटर जो एक आउटपुट डिवाइस है जिसका काम है दिए हुए इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करना, और ये आउटपुट जो है आपको हार्ड कॉपी के फॉर्म में देता है। साथ ही प्रिंट किए हुए आपके डॉक्यूमेंट में कैरेक्टर, स्पेशल कैरेक्टर या सिंबल्स, न्यूमेरिक वैल्यूज यानी अंकों को या फोटोज को भी प्रिंट करने में सक्षम होता है और आपको वो हार्ड कॉपी में प्रोवाइड कराता है। प्रिंटर के यहाँ मुख्य रूप से दो प्रकार हैं, एक हो गया इंपैक्ट प्रिंटर, दूसरा हो गया non impact printer. Impact printer के अंदर आ गया आपका dot matrix printer, line printer, daisy wheel printer, और नॉन इंपैक्ट में आ गया यहाँ पर laser printer, inkjet printer, thermal printer, photo printer, portable printer और लेबल प्रिंटर। अब हम एक एक प्रिंटर को विस्तार से समझेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है। इंपैक्ट प्रिंटर आउटपुट डिवाइसेस में प्रिंटर, प्रिंटर के अंदर दो प्रकार, दो की इंपैक्ट प्रिंटर और एक होता है non impact printer. Impact printer क्या होता है? तो यह जो प्रिंटर होता है वो टाइपराइटर के समान कार्य करता है। टाइपराइटर आप लोगों ने देखा होगा कोर्ट कचहरी कलेक्ट्रेट में जो टाइपिस्ट वहां पर टाइप करता है तो कुछ एक इंप्रेशन आता है। तो यहां पर देखिए कि ये जो है अक्षरों को, अंकों को तथा ग्राफिक्स को हैमर जिसको हम कहते हैं प्रिंटिंग हेड, वो प्रिंटिंग हेड जो रहता है वो हैमर के द्वारा, प्रहार के द्वारा रिबन में जिसमें स्याही होती है वो पेपर पे अपनी छाप छोड़ते चला जाता है। जो अक्षर हमने दबाया वो वहां पर जाके ऐसा इंप्रेशन अपना क्रिएट करता है किसमें, पेपर पे। तो ये जो है टाइपराइटर की तरह काम करता है और यह अक्षरों को, अंकों को, ग्राफिक्स को यानी फोटोज को किस तरह से हैमर जो कि प्रिंटिंग हेड है प्रहार कर रिबन जो होता है, रिबन जिसमें स्याही होती है, तो समझिए ये आपका रिबन है और ये आपका क्या है, पेपर है, और उसके सामने लगा हुआ है क्या आपका प्रिंटिंग हेड। ये प्रिंटिंग हेड जब मूव करता है इस डायरेक्शन में, यहां से यहां तक ये मूव करता है, इधर से उधर वो घूमता है, और यहां पर ये क्या हो रहा है, जैसे ही हम यहां पर प्रिंटिंग हेड से स्ट्राइक किया पेपर पे वो इंप्रेशन जो है छप जाता है। अब हम देखते हैं कि इंपैक्ट प्रिंटर के प्रकार जो होते हैं वो होता है dot matrix printer, line printer, daisy wheel printer. तो चलिए देखते हैं कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या होता है। तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो है पिंस की मदद से, सुइयों की मदद से डॉट्स का इंप्रेशन बनाता है पेपर पे। पेपर पे ठीक है, उस आधार पे हमको आउटपुट मिलता है। पेपर पे सुइयों की मदद से डॉट्स का इंप्रेशन पेपर पे बनाता है। प्रिंटिंग हेड में लगभग 9 से 24 पिन होती हैं, अलग-अलग क्वालिटी के हिसाब से ये 9 से लेकर 24 तक की पिन होती है। जितनी ज्यादा पिन्स रहेंगी उतना अच्छा क्वालिटी हमको आउटपुट का मिलेगा। सबसे पुरानी तकनीक है, प्रिंट क्वालिटी बहुत खास नहीं है लेकिन कम है, स्पीड इसकी स्लो होती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है ये जब इसको यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं होता। और ये कहाँ पर यूज़ होता है? ये यूज़ होता है खास करके बैंक्स में, रेलवे में। आपने देखा होगा कि बैंक में जब स्टेटमेंट्स मांगा जाता है तो वो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की मदद से इस तरह से डॉट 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 डॉट, जैसे मैंने ए लिखना है तो वहां कैसे लिखाएगा, इस तरह से, आपने देखा, इस तरह से ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर ये पिन की मदद से, जो कि 9 से 24 पिन हो सकती है, इस तरह से आपका इंप्रेशन क्रिएट करता है और हमको आउटपुट में यहाँ पर देखने को मिलता है। इस प्रिंटर की जो स्पीड है उसको हम नाप सकते हैं कैरेक्टर पर सेकंड के हिसाब से, क्योंकि ये एक एक कैरेक्टर एक बार में प्रिंट करता है। तो कैरेक्टर पर सेकंड में लगभग 350 से 1100 तक कैरेक्टर पर सेकंड ये प्रिंट कर सकता है। तो ये हुआ आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। इसके बाद हम देखते हैं लाइन प्रिंटर। दोस्तों अब हम डिस्कस करेंगे लाइन प्रिंटर के बारे में। ये भी एक इम्पैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी का प्रिंटर है। एक हमने पढ़ा डॉट मैट्रिक्स और ये है आपका लाइन प्रिंटर। लाइन प्रिंटर तेज होता है, किससे तेज होता है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से, क्योंकि एक बार में ये पूरी लाइन को प्रिंट करता है। स्पीड जो है इसकी मापी जाती है लाइन पर मिनट के हिसाब से। इसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है बैंड प्रिंटर, एक होता है चेन प्रिंटर। ठीक है, तो लाइन प्रिंटर जो है तेज होता है, यानी कि स्पीड में काम करता है। स्पीड में इसलिए काम करता है क्योंकि ये पूरी लाइन को प्रिंट करता है, ना कि कैरेक्टर को। ठीक, तो ये एक बार में लाइन को प्रिंट कर रहा है, इस कारण से ये तेज है। यहाँ पर इसकी स्पीड को लाइंस पर मिनट के हिसाब से मापी जाती है। और यहाँ पर इसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है बैंड प्रिंटर, एक होता है चेन प्रिंटर। आइए अब देखते हैं डेजी व्हील प्रिंटर के बारे में। डेजी व्हील प्रिंटर जो है इन्वेंट हुआ था 1969 में सबसे पहले। ये भी टाइपराइटर की तरह होता है, टाइपराइटर की तरह ही काम करता है। इसमें एक मोटर लगा हुआ होता है, मोटर व्हील को घुमाता है। ये जो आपको एक फूल की तरह दिखता है, इसका नाम भी एक फूल पे पड़ा था डेजी। ये ये फूल की ये जो पंखुड़ियां हैं इनको हम क्या कह रहे हैं, पेटल्स कहते हैं। इसी पेटल्स में कुछ ना कुछ अक्षर, अंक और सिंबल और स्पेशल कैरेक्टर जो है छपे हुए होते हैं। जब ये व्हील घूमती है मोटर के द्वारा, जब ये व्हील घूमती है और जब हमको कोई डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना होता है तो जो भी अक्षर हमको प्रिंट करने होते हैं हर पेटल पे वो अक्षर अंक छपे हुए होते हैं। मोटर जो है व्हील को इस तरह से घुमाता है, घुमाते ही जब जो अक्षर छापने का होता है उस जगह पे प्रिंटिंग हेड रुकता है और वहां पर रिबन के थ्रू स्ट्राइक करता है और यहां पर हमको क्या करता है, प्रिंट आउटपुट में देखने को मिलता है। कैसे? यहां पे ये जो व्हील है ये मोटर के साथ में कनेक्टेड होती है। मोटर घूम इस व्हील को घुमाता है, इस व्हील में खूब सारे पेटल्स हैं, पेटल्स में अक्षर जो है छपे हुए हैं। जब मोटर इस व्हील को घुमाएगा, जिस अक्षर को हमें छापना है उस डिजायर्ड अक्षर को उस जगह पे रोका जाता है व्हील के थ्रू, क्योंकि जो इनपुट है, जो फाइल हमको प्रिंट करनी है, और वो वहां पर प्रहार करता है। जैसे हम लोगों ने देखा था, वही जिस अक्षर को छापना होता है व्हील वहीं रुकती है और हैमर जो कि प्रिंटिंग हेड है वहां प्रहार करता है और रिबन की इंक से पेपर पे वो अक्षर जो है छप जाता है। तो इस तरह से ये काम करता है। क्योंकि मोटर लगा हुआ है, व्हील को वो घुमा रहा है, इस कारण से यहां पर नॉइस जो है यानी कि आवाज बहुत करता है। ये प्रिंटर स्लो है क्योंकि आप देख रहे हैं कि यहां पर अक्षरों को व्हील, जो आपका ये व्हील है वो घूम रहा है और जिस अक्षर की जरूरत पड़ती है उस अक्षर पे रुकता है और फिर वहां पर स्ट्राइक करता है, हैमर से प्रहार करता है और वहां पर पेपर पे छपता है। इस कारण से ये प्रक्रिया बार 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 चलती है, इस कारण से थोड़ा सा स्लो है। डॉट मैट्रिक्स से इसकी क्वालिटी ज्यादा अच्छी होती है। ठीक है, अब हम देखेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। आइए अब जानते हैं इसके बारे में। Non impact printer, non impact जैसा कि नाम बता रहा है कि कोई इंपैक्ट नहीं करता, दूर से ही बिना छुए बिना प्रहार किए वो पेपर पे प्रिंट दे देता है। ठीक है, अभी तक हम लोगों ने देखा कि इंपैक्ट प्रिंटर जो कि रिबन के थ्रू स्ट्राइक होता है, प्रहार होता है और उसके बाद पेपर में छपता था। यहां पर इस तरह का कोई भी हमारे पास काम नहीं होता। किसमें? नॉन इंपैक्ट प्रिंटर में। ये इंपैक्ट नहीं करता पेपर के साथ में। पेपर जो प्रिंट हेड है does not strike the paper, किसी भी तरह से प्रिंटिंग हेड जो है वो जाके प्रहार नहीं करता पेपर में रिबन के साथ। कुछ प्रिंटर स्याही की फुहार से स्प्रे करके, इंक को स्प्रे करके प्रिंट करते हैं, कुछ हीट और प्रेशर को वहां पर इस्तेमाल करते हुए प्रिंट करते हैं। तो यहां का जो तरीका हुआ ये क्या हुआ, ये नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आता है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है कि जिसमें प्रिंट हेड जो है किसी भी तरह से स्ट्राइक यानी कि प्रहार पेपर के ऊपर नहीं करता, ये दूर से ही उन चीजों को आइदर स्याही की फुहार से यानी स्प्रे करके इंक को, या तो कुछ हीट और प्रेशर को अप्लाई करके वहां पर क्या करता है, प्रिंट करता, करा देता है। दूसरा, कितने प्रकार होते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर के, तो यहां देख सकते हैं कि laser printer, ink jet printer, thermal printer, photo printer, portable printer, इसके अलावा लोगो प्रिंटर वगैरह भी होते हैं। तो यहां सबसे पहले हम देख लेते हैं लेजर प्रिंटर क्या होता है। तो लेजर प्रिंटर जो होता है इसकी सबसे खास बात ये होती है कि ये पूरा पेज एक बार में प्रिंट करता है। अभी तक हम लोगों ने देखा था कि कैरेक्टर बाय कैरेक्टर जो है प्रिंट हो रहा था, फिर लाइन बाय लाइन प्रिंट हो रहा था। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि पूरा का पूरा एक पेज एक बार में प्रिंट हो रहा है, तो फास्ट होता है, प्रिंटिंग यहाँ पर तेज होती है। यहाँ पर जो कंपोनेंट्स यूज हो रहे हैं, जो इसके इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं, जो लेजर है, यहाँ पर एक मिरर इस्तेमाल होता है, एक ड्रम होता है, टोनर हॉपर होता है और एक, एक फ्यूजर होता है। ठीक है, हम सबको पता है कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आपस में जुड़ जाते हैं। ड्रम जो है पॉजिटिवली चार्ज होता है। इस printer के मैकेनिज्म को मैं समझा रहा हूं कि किस तरह से ये काम करता है। तो इस लेजर printer के अंदर जो लेजर होती है वो जाती है मिरर से टकराती है। ठीक है, ये लेजर की मिरर जो है, लेजर जो है वो मिरर को जाके टकराती है और ड्रम के उस हिस्सों में जाके उसको नेगेटिवली चार्ज करती है जहां पर हमको डॉक्यूमेंट में जो डॉक्यूमेंट हमको मिला है प्रिंट करने के लिए, जिस जगह पे जो चीज लिखी हुई है उसके हिसाब से ड्रम में उनको उस पोजीशन पे निगेटिवली चार्ज करता है। तो देखिए फिर से समझिए कि लेजर printer जो होता है पूरा का पूरा पेज एक बार में प्रिंट करता है। लेजर printer पूरा का पूरा पेज एक बार में प्रिंट करता है, इसलिए सबसे ज्यादा तेज है। इससे पहले कैरेक्टर बाय कैरेक्टर प्रिंट होता था, फिर लाइन बाय लाइन प्रिंट होता था, अब पूरा का पूरा पेज हो रहा है तो एक बार में ज्यादा से ज्यादा पेजेस जो है यहाँ पर प्रिंट हो रहे हैं, यानी कि पूरा पेज जो है प्रिंट हो रहा है एक बार में, तो स्पीड बढ़ गई यहाँ पर। अब यहाँ पर देखते हैं कि लेजर यहाँ का जो कंपोनेंट है, क्या-क्या कंपोनेंट है, laser, mirror, drum, toner hopper, fuser, इन सब का अपना अपना एक काम है जिसके लिए ये यूज होता है। तो इस लेजर printer के अंदर हम देखेंगे कि किस तरह से यहाँ पर इसका गणित लगा हुआ है कि कैसे प्रिंट करके हमको अच्छी क्वालिटी में देता है। कैसे, हम सबको पता है कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आपस में जुड़ जाते हैं। यहां पर सबसे पहले सर्वप्रथम क्या होगा कि ड्रम जो है पॉजिटिवली चार्ज रहेगा। पूरा जो ड्रम है जिसकी मदद से पेपर जो है रोल होके बाहर की तरफ निकलता है, आप लोगों ने देखा होगा लेजर printer जो हमेशा ऑफिस में, स्कूल कॉलेजेस में यूज होता है, अलग अलग कंपनीज लेजर printer बनाती है। अब हम उसमें पेपर नीचे की तरफ से ट्रे में ऐसा लगाते हैं एंड then उसके बाद क्या होता है, जब हम प्रिंट कमांड देते हैं तो पेपर अंदर की तरफ जाता है और फिर ऊपर की तरफ से बाहर की ओर वापस आता है। तो उन बीच में जो प्रोसेस परफॉर्म होता है, जैसे कि लेजर printer है, इंपैक्ट नहीं करता, तो यहां पर करता क्या है, printer में ही एक मेमोरी होती है जिसमें उस डॉक्यूमेंट को वो अपनी छाप बना लेता है कि कहां पर क्या प्रिंट होना है। उसी तरह से यहां पर देखेंगे कि ये जो ड्रम है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है। अब जब Printer की मेमोरी पे प्रिंटिंग डॉक्यूमेंट का इमेज जो है आ गया है। तो अब वो क्या करता है, लेजर, जो हमारा लेजर है, ये जो कंपोनेंट्स है, अब इनकी वर्किंग शुरू होती है। ये लेजर की जो लाइट है वो मेज मिरर में जाके टकराती है और ड्रम के उन हिस्सों को जाके नेगेटिवली चार्ज करती है जहां पर हमको प्रिंट करना होता है। जब ये नेगेटिवली चार्ज हो जाता है ड्रम, तो काम आता है किसका, अब सामने टोनर हॉपर का, जो वहां पर जो स्याही होती है, जो पाउडर के तौर पे वहां पर इस्तेमाल होती है, जो कि कुछ मेटल के कण होते हैं, ठीक है, वो टोनर हॉपर क्या करता है, उन इंक की, उस स्याही का जो कि पाउडर के फॉर्म में होता है, उसको वहां पर गिरा देता है, छोटे-छोटे कणों को वहां पर गिरा देता है। अब यहां पर क्या हो रहा है, ये जो टोनर हॉपर था प्रिंटिंग इंक कणों को छोड़ देता है। अब जो फ्यूजर है, पेपर अंदर आया, फ्यूजर जो है वहां ताप की मदद से, मतलब हीट की मदद से वहां पर क्या कर रहा है, बहुत ज्यादा ताप जो है वहां पर हीट जो है मेंटेन होती है, प्रेशर जो अप्लाई होता है, और उसकी मदद से उन कणों को सही जगह पे जहां पर उनकी जरूरत थी प्रिंट होने की, वहां पर उसको फिक्स कर देता है, प्रेस कर देता है, और वो पूरी की पूरी इंक जो है, जो पाउडर के फॉर्म में थी, वो वहां पर बैठ जाती, फिक्स हो जाती, और वहां पर क्या हो जाता है, हमारा डॉक्यूमेंट जो है प्रिंट हो जाता है। ये प्रोसेस होने के बाद हम ये देख सकते हैं कि जैसा कि हमने पहले देखा कि पूरा पेज एक बार में प्रिंट होता है, प्रिंटिंग का मैकेनिज्म क्या है, यहाँ पर लगभग 12 से लेके 45 पेजेस पर मिनट जो है प्रिंट करता है। ये डिपेंड करता है किस क्वालिटी का प्रिंटर है, किस कॉन्फ़िगरेशन का प्रिंटर है, उस हिसाब से 12 से लेके 45 पेज तक ये पर मिनट प्रिंट करता है। 1200 डीपीआई में ये प्रिंट करता है। ब्लैक एंड व्हाइट और कलर दोनों ही टाइप में ये मार्केट में अवेलेबल होता है। हम अगर देखें यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा तेज़ है, क्योंकि आपको मालूम है कि पहले कैरेक्टर, कैरेक्टर में होता था, फिर लाइन प्रिंट होती थी, अब ये पूरा पेज हो रहा है, इस कारण से तेज़ है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, ये थोड़ा महंगा होता है और ये बिजनेस फील्ड में ज़्यादातर यूज़ होता है, जैसे कि ऑफिस में हो गया, आपके स्कूल कॉलेजेस में हो गया। तो ये हुआ laser printer. Non impact printer की कैटेगरी में सबसे पहले हम लोगों ने देखा लेजर प्रिंटर। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं इंकजेट प्रिंटर। इंकजेट प्रिंटर का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो स्प्रे करने का है। क्या स्प्रे करता है? स्याही को स्प्रे करता है। आयोनाइज्ड इंक जो होती है उनको एज डायरेक्टेड, जैसा बताया गया जिस जगह पे उनको स्प्रे करना है, डॉक्यूमेंट को कैसे प्रिंट करना है, उसके आधार पे वो पेपर पे उन इंक को स्प्रे करता है और हमारे पास आउटपुट मिलता है, जैसा कि बताया गया था डॉक्यूमेंट में कि इस चीज को प्रिंट करना है। मैकेनिज्म क्या है? स्प्रे करने का, स्याही की फुहार से उस जगह पे जहां पर उनको जो डॉक्यूमेंट जैसा प्रिंट करना था वैसा हमको प्रिंट करके मिलता है। ये अवेलेबल है मार्केट में दोनों ब्लैक एंड व्हाइट और कलर printer के फॉर्म में। इसका जो रिजोल्यूशन होता है वो 600 डीपीआई के आसपास होता है। 10 से 35 पेजेस पर मिनट ये printer जो है इसकी कैपेसिटी है प्रिंट करने की। ये थोड़ा स्लो है। ब्लैक इंक तो इसमें लगेगी black black and white printing के लिए। इसके साथ कलर प्रिंट जब अपन देते हैं तो कलर इंक भी इसमें साथ में यूज होती है। ये थोड़ा सा कम महँगा होता है, यानी कि लेस एक्सपेंसिव होता है। तो ये देखा हमने इंकजेट printer जो होता है ये भी एक टाइप का नॉन इंपैक्ट printer है, किसी तरह की कोई प्रहार की प्रोसेस से प्रिंटिंग नहीं करता, ये स्प्रे करता है आयोनाइज्ड इंक, जैसा कि डायरेक्ट किया जाता है पेपर पे कहां पर उसको प्रिंट कराना है। दोनों ही फॉर्मेट में ब्लैक एंड व्हाइट और कलर में अवेलेबल है। रिजोल्यूशन 600 डीपीआई होता है, लगभग 10 से 35 पेजेस डिपेंड करता है क्वालिटी ऑफ printer पे, उतने पर मिनट पेजेस जो है वो प्रिंट करता है। थोड़ा स्लो है। ब्लैक एंड व्हाइट इंक और कलर में कलर इंक भी इसमें यूज होती है, थोड़ा सा कम महंगा होता है। आगे बढ़ते हैं, अब पढ़ते हैं अपन थर्मल printer. बहुत ही ज़्यादा उपयोग में आने वाला printer जो है आजकल हम देखते हैं कि थर्मल printer है। जितना भी आप देखते होंगे कि सिटी बस में जो हमको टिकट मिलती है, जो हमको एटीएम में जो एटीएम की रिसिप्ट मिलती है, एयरलाइन में अगर हमको कुछ प्रिंट करना होता है तो वहाँ एयरपोर्ट पे भी हमको इसी थर्मल printer से ही, बिग बाजार गए, डी मार्ट गए, कहीं पर हम शॉपिंग के लिए गए, रिटेल पे गए, वहां पर हमको जो प्रिंट करके रिसिप्ट देता है वो इसी तरह की होती है। वो बहुत ज़्यादा दिनों तक टिकी नहीं रहती उस इंक को, अगर हम अपने नाखून से भी इस तरह से स्क्रैच करें तो वो हट जाती है। थर्मल प्रिंटिंग किस तरह से की जाती है, तो उसमें इस्तेमाल होता है heat in order to produce image on the paper. मतलब ये हुआ कि हीट की, ताप की मदद से हम जो इंक है उसको उस पेपर पे छाप देते हैं जिस तरह से हमको छापने को कहा जाता है। मतलब जो चीज, जो डॉक्यूमेंट हमको प्रिंट करनी है इसकी मदद से हम जो है प्रिंट कर लेते हैं। इसकी गुड क्वालिटी होने की वजह से, इसकी स्पीड, इसकी कार्यक्षमता अच्छी होने की वजह से ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और इन इन जगहों पे बहुत अच्छे तरीके से यूज़ होता है। तो ये हुआ थर्मल printer. थर्मल printer का मैकेनिज्म क्या हुआ, हीट की मदद से क्या करता है, इमेज को प्रोड्यूस करता है पेपर पे। ठीक, अगला जो है हमारा टॉपिक वो है फोटो printer. फोटो printer आप देखे होंगे कि कहीं भी दार्शनिक स्थलों पे अपन जाते हैं तो वहां पर कुछ फोटोग्राफर फोटोज खींचते हैं। फोटो खींचने के बाद आपको बोलते हैं कि आप 10 मिनट रुकिए, हम आपका फोटो जो है प्रिंट करके देते हैं। तो फोटो printer बेसिकली यूज क्यों होता है, फोटो को प्रिंट करने के लिए। ये अलग-अलग साइजेस में हो सकता है। ये जैसे इसमें थ्री टू फोर का रेशियो, थ्री गुणा चार इंच के हिसाब से जो फोटो प्रिंट कर रहा है। इसके अलावा भी साइज होते हैं, कुछ बड़े साइज में भी होते हैं, कुछ छोटे साइज में होता है, डिपेंड करता है कि यूजर को किस तरह का प्रिंट चाहिए। तो फोटो प्रिंटर फोटो को प्रिंट करने के लिए इस्तेमाल में आता है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, जो कि आउटपुट मिलता है हमको हार्ड कॉपी में फोटो पेपर पे, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। अलग-अलग साइजेस में उपलब्ध होता है इसका जो आउटपुट पेपर होता है। मेमोरी स्लॉट भी होता है। एक बहुत अच्छी चीज इसमें हमको देखने को मिलती है फोटो प्रिंटर पे कि इसमें मेमोरी स्लॉट भी होता है। कैमरे से मेमोरी कार्ड निकाल के हम यहाँ सिस्टम पे लगा के इस सिस्टम में लगाने के बाद उस पर्टिकुलर फोटो को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ-साथ उसमें स्क्रीन भी होती है। कुछ अच्छे क्वालिटी के फोटो प्रिंटर पे स्क्रीन भी लगी होती है, जिसकी मदद से हम जब इस एसडी कार्ड लगाते हैं, अपना मेमोरी कार्ड लगाते हैं computer पे या उस प्रिंटर पे, तो हमको स्क्रीन पे दिखता है कि हमको कौन सी फोटो को प्रिंट लेना है। हम उस पर्टिकुलर फोटो को सिलेक्ट करके उसको प्रिंट दे देते हैं। तो ये हुआ फोटो प्रिंटर। नेक्स्ट है आपका portable printer. Portable printer mobile printer की तरह होता है, जिसको हम आसानी से एक जगह से दूसरी जगह अपने साथ में ले जा सकते हैं। ये छोटा होता है, बहुत छोटा होता है साइज में, बहुत हल्का होता है और ये बैटरी से चलता है। ठीक है, ये पोर्टेबल होता है, पोर्टेबल होता है। इसके साथ साथ ये बहुत छोटा होता है। पोर्टेबल का मतलब यही हो गया कि छोटा, आसानी से कैरी कर सके। तो ये छोटा हुआ मतलब साइज में स्मॉल है, लाइट वेट है, हल्का है, यानी कि, और ये बैटरी से भी चलता है। ठीक है, ये बैटरी से चलता है, इसलिए इसको कहीं भी हम ले जा सकते हैं और इसमें प्रिंट दे सकते हैं नोटबुक से या तो स्मार्टफोन से या आपके टैबलेट से, किसी से भी हम इसमें इसको अटैच करके हम इससे प्रिंट जो है उस समय ले सकते हैं। एक आखिरी तरीके का प्रिंटर है जो कि लास्ट में हम देख रहे हैं, ये वो कौन सा प्रिंटर हो गया आपका, लेबल प्रिंटर। आपने देखा होगा कि जब हम कुछ चीज स्टिकर की फॉर्मेट में निकालते हैं और उसको चिपका देते हैं कहीं पर, जैसे सीडी के ऊपर कुछ चिपकाना है हमको, हमको एनवलप के ऊपर कुछ चिपकाना है, तो उस समय हम इस तरह से एक लेबल प्रिंटर जो होता है जिसमें हम एक किसी तरह का चिपकाने वाला पदार्थ उसमें लगा हुआ होता है उस पेपर पे, उस पे हम प्रिंट लेते हैं। ये स्मॉल होता है यानी कि छोटा साइज में होता है, कुछ एडहेसिव मटेरियल के साथ में ये पेपर होता है जिसकी मदद से हम उसको निकाल के, चाहे वो सीडी हो चाहे वो एनवलप हो, उसमें हम उसको चिपका सकते हैं। तो ये हो गया आपका लेबल प्रिंटर। तो दोस्तों हम लोगों ने देखा आज की डेट में कि computer क्या है, computer करता क्या है, तो इनपुट लेता है, उसको प्रोसेस करता है और उसके बाद आउटपुट हमको देता है। इनपुट डिवाइसेस के बारे में हम लोगों ने जाना, हमने देखा कि आउटपुट डिवाइसेस क्या-क्या होते हैं और उसके साथ-साथ हम लोगों ने आउटपुट डिवाइस में से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि प्रिंटर और एग्जाम में पूछे जाने वाले सवालों में से इस पर्टिकुलर सेक्शन से जरूर सवाल देखने को मिलता है कि प्रिंटर में इनमें से छांट लीजिए कि कौन सा इंपैक्ट प्रिंटर है और इनमें से देखिए कि कौन सा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है। ऑप्शन पूछता है कि दिए गए चार ऑप्शन में से कौन सा इंपैक्ट प्रिंटर है। तो दोस्तों आपको जब ये पता होगा कि प्रिंटर के प्रकार इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट, इंपैक्ट के अंदर कौन-कौन से आते हैं, नॉन इंपैक्ट के अंदर कौन-कौन से आते हैं और वो लोग का कार्यशैली कैसा होता है, क्या उसके लाभ है, क्या उसके हानि है, क्या एडवांटेजेस है, क्या डिसएडवांटेजेस है। आज हम लोगों ने इस क्लास में उन सारी चीजों को कवर करते हुए डिटेल में एक-एक टाइप के प्रिंटर को समझा, देखा, उनकी अच्छी और उनकी जो कॉन्फ़िगरेशन है, उनकी जो प्रिंट क्वालिटी है, वो सारी चीजों को हम लोगों ने आज यहाँ पर समझा। ये इंकजेट प्रिंटर, आपका thermal printer, photo printer, portable printer, label printer. तो आज की क्लास हम यहीं पर खत्म करते हैं। आशा करता हूं आपको इससे कुछ ना कुछ नई जानकारियां मिली होंगी। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.